कुछ महत्वपूर्ण बातें समझ लीजिए साइंस डिबेट के बारे में। देखिए, कोई एक टॉपिक दिया जाता है, इस टॉपिक के फेवर यानी पॉजिटिव पॉइंट बोले जाते हैं और नेगेटिव पॉइंट्स बोले जाते हैं। पॉजिटिव पॉइंट्स आपने चार पांच बोल दिए जो कि आपको छः मिनट में बोलने हैं। ऐसे ही नेगेटिव पॉइंट भी आपने चार पांच बोल दिए जो आपको छः मिनट में बोलने हैं। ध्यान रखिएगा, पॉजिटिव पॉइंट बोलने के बाद आपको एक कंक्लूजन जरूर बोलना चाहिए, क्योंकि कंक्लूजन नहीं होगा तो ये सारे पॉइंट्स का समअप यहाँ पर आप नहीं देख पाएंगे, तो फिर आपको डिबेट में कम स्कोर मिलेगा। तो मैं आपको फेवर में टेन पॉइंट्स और अगेंस्ट में टेन पॉइंट्स बताऊंगा कंक्लूजन के साथ, और इंग्लिश और हिंदी मीडियम दोनों में। तो आप उसको ध्यान से देखिएगा। कई बच्चे इंग्लिश में तैयार करते हैं, कई बच्चे हिंदी में तैयार करते हैं, दोनों ही यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे। अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये वीडियो मैं कमेंट में पिन कर रहा हूँ। एस ओ एस ई के लिए अभी से तैयार करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो आप लॉस में जाएंगे, एकदम से तैयारी नहीं हो पाती इसकी। इसकी हम तैयारी कर रहे हैं, जो आपको मैं बता रहा हूँ ना डिबेट, वो यहाँ से इसके लिए बता रहा हूँ ताकि आप इसकी डिबेट की तैयारी कर सकें। तो ये है फेवर में पहला point. Environment changes are already happening. देखो ये जो चीज़ है ना, ये कह रहे हैं कि जो क्लाइमेट चेंज हुआ है ना ग्लोबल वार्मिंग से, वो irreversible है, मतलब उसको हम रिवर्स नहीं कर सकते। क्यों नहीं रिवर्स कर सकते? फेवर में पहला पॉइंट है क्योंकि इतना अधिक बदलाव हो चुका है कि हम अब उस बदलाव से बचने के तरीके को खोजें, ना कि उसको रिवर्स करने के बारे में खोजें, क्योंकि रिवर्स तो हम कर ही नहीं सकते। ये पॉजिटिव पॉइंट है इस टॉपिक के आगे। ठीक है, green house gases has accumulated to dangerous level. Green house gases जैसे कार्बन डाइऑक्साइड लेवल इतना ज़्यादा हो गया है कि उससे बचने के तरीके हमें खोजने चाहिए, ना कि उसको कम करने के। तो ये फेवर का पॉइंट है। वीडियो को पॉज करके आप इंग्लिश और हिंदी में दोनों में अच्छे से समझ सकते हैं। ऑक्सीजन जो एब्जॉर्प्शन कर रहे थे हीट का, वहां पर ये पॉइंट बता रखा है मैंने। Melting ice and rising sea level, भाई पिघलती हुई बर्फ और समुद्र का जो स्तर, जो जल स्तर है वो इतना बढ़ रहा है कि अब उसे हम रोकना नामुमकिन के बराबर है। तो ये पॉजिटिव पॉइंट है। जब मैं अगेंस्ट में बोलूंगा ना तो मैं बताऊंगा अभी ज़्यादा तो है बट उसको कवर अप किया जा सकता है, तो ये हमें ध्यान रखना है। फीडबैक लूप्स आर एक्सेलरेटिंग, बार बार फीडबैक मिल रहा है कि अब हम इसे ठीक नहीं कर सकते, तो हमें बचाव की तरफ ध्यान देना चाहिए। कौन कौन से फीडबैक्स हैं वो यहाँ पर आपको बता रहे हैं। Loss of biodiversity, natural carbon sink, जैव विविधता और प्राकृतिक कार्बन सिंक का नुकसान हो चुका है। ह्यूमन एंड इकोनॉमिक कॉस्ट, बार बार इतनी अधिक है कि इसको दोबारा से रिफर्बिश करना बहुत मुश्किल हो गया है। अडेप्टेशन इज़ now essential, हमें अनुकूल बनने के लिए इससे बचने के तरीके खोजने चाहिए, ना कि इसको सही करने के, क्योंकि ये irreversible हो चुका है। Irreversible अपरिवर्तनीय का मतलब यह है कि निष्क्रियता बंद हो जानी चाहिए। मतलब ये irreversible है और अभी भी हम इसको कम तो नहीं कर सकते, बट हम अगर हम अभी भी कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन इन सब का कम कर लें तो इतना ही रहेगा जिसको हम दूसरे मेथड से बचा लेंगे या इससे बचने के तरीके खोज लेंगे। तो ये नाइन्थ पॉइंट है। आपको फ्लो में करने के लिए इसको एक बार लिखना होगा और ध्यान से इनको अपने भाषा में छोटा या बड़ा करना होगा। तो ये टेन पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए फेवर में, और ये है इसका कंक्लूजन। ध्यान रखिएगा ये कंक्लूजन है पॉजिटिव वालों का, यानी फेवर वालों का। उन्हीं पॉइंट्स को सम अप करके आपको जज के सामने दो सेकंड में या तीस सेकंड में बताना होता है। तो ये फेवर वालों का हो गया। अब मैं बात करूंगा इस टॉपिक के अगेंस्ट की। ये टॉपिक अगेंस्ट में ये कहता है कि जो चेंजेस हुए हैं उनको हम अभी भी कंट्रोल कर सकते हैं। देखिए ये साइंटिफिक कंसेंसस जो है एक्शनेबल सॉल्यूशन की बात कर रहा है कि ये ये एक्शन लिए जाएं तो हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं, अभी भी हमारे पास मौका है। ये है natural resistance, ecosystem can recover. Nature जो है ना वो इतनी जल्दी खराब नहीं होती, अगर खराब हो गई है तो अगर उसको मौका दें तो कुछ समय में ही वो सबको रिवर्स कर सकती है। टेक्नोलॉजी सॉल्यूशन, अब जो टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करके भी हम इसके सॉल्यूशन को खोज सकते हैं। देखिए जब मैं पॉजिटिव की बात कर रहा था तब मैं ये कह रहा था कि इसके सॉल्यूशन है ही नहीं, हमें बचने के तरीके खोजने चाहिए। अब जब मैं इसके नेगेटिव में बात कर रहा हूं तो मैं ये कह रहा हूं कि सॉल्यूशन है और ये ये सॉल्यूशन है, टेक्नोलॉजी है और कुछ क्लूज हैं, कुछ नेचुरल फिनोमिना हो रहे हैं जो इससे बचने की कोशिश कर रहे हैं, हमें उसको बढ़ावा देना चाहिए ताकि हम बच सकें। जैसे रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल करने लग जाएंगे तो कार्बन उत्सर्जन कम से कम हो जाएगा। ठीक है, ऐसे इकोनॉमिक ग्रोथ के बारे में यहाँ पर जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो हमारी उसके ऊपर डिपेंडेंट होनी चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर और उसकी पॉलिसीज के ऊपर। ऐसे ही ये भी अगेंस्ट में पॉइंट है, नॉन जीरो एमिशन को पूर्ण रूप से लागू करना चाहिए यूएन के द्वारा 190 कंट्रीज में। सिर्फ बातें बनाने से नहीं होगा, पब्लिक अवेयरनेस भी रखनी पड़ेगी लोगों को और हम जैसे यूथ को आगे बढ़ना होगा, क्योंकि हमारा जीवन आगे जो है वो पॉल्यूशन में घुट जाएगा आने वाले समय में। सिटीज़ और इंडस्ट्रीज़ को हमें सस्टेनेबल बनाने के लिए बहुत सारी कोशिश करनी होगी।
जो बड़ी कंपनियां हैं एप्पल और गूगल, इन सबसे भी अपील करी जा रही है और ये कहा जा रहा है कि भाई कम से कम पॉल्यूशन को क्रिएट किया जाए। ये we are close to reversing emission trends, हम काफ़ी आगे बढ़ चुके हैं इमिशन को रोकने के लिए और ऐसे ही हमें आगे बढ़ते रहना चाहिए ताकि हम ग्लोबल वार्मिंग को रोक सकें। ये लास्ट पॉइंट है जिसमें हमें ऑप्टिमिस्टिक रहना है और आशावादी रहना है कि भाई हम जो कर रहे हैं ना वो सही कर रहे हैं और हम इससे बच सकते हैं। और ये है आपके अगेंस्ट का कंक्लूजन। इस अगेंस्ट के कंक्लूजन में ये बताया गया है कि ग्लोबल वार्मिंग अधिक हो चुका है, ये हम जानते हैं, बट इतना भी अधिक नहीं है कि इसको हम रिवर्स ना कर सकें। तो मुझे उम्मीद है कि ये आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं कि ये जो टॉपिक है इंग्लिश मीडियम और हिंदी मीडियम में मैंने आपको कैसा बताया, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो को आखिर तक देखने के लिए आपका धन्यवाद।